नमस्कार दोस्तों, एक काफी इंटरेस्टिंग मामला रिसेंटली सामने आया है। आपको पता होगा कि जो प्राइम मिनिस्टर मोदी हैं वो गुजरात के दौरे पर गए हुए थे। स्पेसिफिकली गुजरात के अंदर जो कच्छ का रीजन है वहां पर वो विजिट किए थे ताकि वहां पर कई सारे जो बॉर्डर एरियाज में प्रोजेक्ट हैं उसको इनॉग्रेट किया जा सके। तो वहां पर जब वो गए तो वहां के जो farmers हैं, किसान हैं, उनके साथ उन्होंने मीटिंग की। तो जब ये मीटिंग हो रहा था इसी के बीच में ये पूरा मामला सामने आया, जो कि बताया जा रहा है कि 10 साल से कुछ farmers हैं जो कि कच्छ में आए हुए हैं Punjab और हरियाणा से, उनका legal battle चल रहा है स्टेट गवर्नमेंट के साथ, गुजरात सरकार के साथ। तो मैं आपको बताऊंगा कि ये पूरा legal battle है क्या, कब से चल रहा है, क्यों चल रहा है, प्लस यहां पर 1965 के वॉर में जो पूरा मामला है उसका इससे क्या संबंध है। तो काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं by searching Ankit Agarwal official. और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है study iq लाइव आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहले देखते हैं दोस्तों यहां पर हुआ क्या है। तो कुछ ग्रुप ऑफ farmers हैं जो कि ओरिजिनली बिलोंग करते हैं Punjab और हरियाणा से, वो कच्छ के रीजन में आकर सेटल हुए थे। मैं आपको आगे बताऊंगा सब कुछ कि क्यों आए थे वो, लेकिन वो वहां पर आए थे। उसके बाद से देखा जा रहा है कि 2010 से वो गुजरात सरकार के साथ एक legal battle से गुजर रहे हैं। अब ये legal battle इसलिए आया क्योंकि 2010 में गुजरात सरकार ने उनका जो लैंड रिकॉर्ड है उसको फ्रीज कर दिया था। लैंड रिकॉर्ड फ्रीज करने का मतलब है कि अब जो फार्मर हैं वो उसको बेच नहीं सकता है लैंड को, ना किसी को ट्रांसफर कर सकता है। जैसा वो कर रहा था वैसे ही उसको कंटिन्यू करना पड़ेगा। मतलब एक तरह से उसका वो लैंड ही नहीं हुआ, वो बैंक लोन भी लेना चाहता है तो नहीं ले सकता है। तो ये सारे प्रॉब्लम 2010 से चल रहे हैं, जिसको देखकर यहां पर जो farmers हैं वो legal battle में लगे हुए हैं। अब इसी बीच क्या होता है कि जैसा मैंने आपको बताया कि ट्यूसडे को प्राइम मिनिस्टर मोदी ने इंटरैक्ट किया कई सारे farmers के साथ कच्छ के रीजन में, और इस पर्टिकुलर farmers के साथ जो इंटरैक्शन था उसमें ये वाले farmers भी शामिल थे जो कि legal battle से गुजर रहे हैं, और इसीलिए ये पूरा मामला सामने आ गया है। तो सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि ये farmers हैं कौन बेसिकली। तो मैं आपको बता दूं कि वैसे तो ये पूरा मामला 700 से ज्यादा किसानों का है, farmers का है, लेकिन उसमें से जो legal battle लड़ रहे हैं, कानूनी प्रक्रिया में चल रहे हैं, वो 60 farmers का ग्रुप है जो कि चाहते हैं कि न्याय मिले उनको, और ज्यादातर वो बिलोंग करते हैं Punjab और हरियाणा से। और यहां पर बताया जाता है कि उनमें से कुछ लोगों ने लैंड को खरीदा था, एग्रीकल्चर लैंड को किसी दूसरे पर्सन से, या फिर कुछ ऐसे farmers हैं जिनको सरकार के द्वारा खुद ही अलॉट, अलॉट किया गया था। और यहां पर आप देख सकते हो कि जब मैं कच्छ की बात करता हूं तो यह रहा आपका कच्छ का रीजन, और स्पेशली ये रन ऑफ कच्छ जो आप देख रहे हो जहां पर मेला वगैरह लगा करता है और अक्सर इसके ऐड होते हैं, तो ये पूरा कच्छ का रीजन है। यहां पर आप टोटल डिस्ट्रिक्ट्स देख रहे होंगे तो काफी बड़ा हिस्सा आप देख सकते हो यहां पर ये गुजरात का कच्छ का रीजन आता है। अब देखिए क्या होता है कि यहाँ पर लैंड उनके पास आ गया है farmers के पास, लेकिन गुजरात सरकार का यह कहना है कि क्योंकि वो वहाँ से बिलोंग नहीं करते हैं, क्योंकि यहाँ पर गुजरात में नियम है कि अगर आप वहाँ के नेटिव हो तभी आप एग्रीकल्चर लैंड को खरीद सकते हो, अदरवाइज नहीं खरीद सकते हो। तो इसी को लेकर करीब 700 farmers हैं जिनका लैंड रिकॉर्ड फ्रीज कर दिया गया था। और आप देख सकते हो टोटल इसमें 784 farmers हैं, जिसमें से 245 farmers बिलोंग करते हैं Punjab और हरियाणा से, बाकी राजस्थान से आए हुए हैं सेवन, 784 farmers में से गुजरात से हैं कुछ, कुछ महाराष्ट्र से हैं, और ज़्यादातर उसमें आपको सिख जो farmers हैं वो देखने को मिलेंगे। लेकिन यहाँ पर एक क्वेश्चन आता है कि आखिरकार ये अलग-अलग जगह से ये आए क्यों, आखिरकार कच्छ के रीजन में ही क्यों आए? तो देखिए ये मामला होता है 1965 का, जब भारत पाकिस्तान के बीच में वॉर हुआ था। तो कुछ समय के लिए क्या हुआ कि जो पाकिस्तान की आर्मी है वो कच्छ के अंदर एंटर कर गई थी। अब इन सारे चीजों को देखते हुए जो प्राइम मिनिस्टर लाल बहादुर शास्त्री थे उस समय, उन्होंने प्रपोज किया कि अगर हमें बॉर्डर एरियाज को सुरक्षित करना है, जैसे कि ये देख सकते हो आप, ये काफी बड़ा बॉर्डर एरिया कच्छ का बिलोंग करता है पाकिस्तान के साथ, तो यहां पर उन्होंने प्रपोज किया कि अगर हमें इसको सेव करना है, सुरक्षित रखना है, तो यहां पर सेटलमेंट करना होगा, लोग अगर वहां पर रहेंगे तो एक तरह से ये ज्यादा सुरक्षित रहेगा। इसीलिए सरकार ने बेसिकली एक इंसेंटिव निकालना स्टार्ट किया, जो लैंड है वो अलॉट करते गई सरकार कई सारे farmers को, इसके अलावा कई सारे कैश भी दिए गए farmers को ताकि वो बुलक्स और कई सारी चीजें खरीद सकें और वहां पर एग्रीकल्चर फार्मिंग इस तरह की चीजें हो सके। अब ये जब ये स्कीम चलाई जा रही थी सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा स्टेट गवर्नमेंट के साथ मिलकर, तो यहां पर एक काफी बड़ी मात्रा में जो फैमिलीज हैं Punjab से, हरियाणा से, राजस्थान से, महाराष्ट्र से, वो कच्छ के रीजन में आ गए, जिसमें बताया जाता है कि 1965 से लेकर 1984 के बीच में सरकार ने 550 इंडिविजुअल्स को जो लैंड है वो अलॉट किया है। और उसमें भी अगर आप देखोगे तो कई सारे ऐसे सिख फार्मर हैं जो कि पार्टीशन के बाद भारत के अंदर आए थे। अब जब यहां पर उनको लैंड मिल गया तो आपको पता है कि ये सेमी एरिड रीजन में आता है, जो कच्छ का रीजन है, यहां पर वाटर की अवेलेबिलिटी बहुत ज्यादा कम है। इसके लिए farmers ने क्या किया कि जो ग्राउंड वाटर है उसका यूटिलाइज करना स्टार्ट कर दिया और धीरे-धीरे वहां पर एग्रीकल्चर आने लग गया और एक तरह सा रिवोल्यूशन आ गया सेमी एरिड रीजन में, जिसकी वजह से आज ये farmers रह रहे हैं। तो आई होप कि ये सारी चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। और फिर आगे क्या होता है कि रिलेटिव्स हो गए, फ्रेंड्स हो गए, वो लोग भी उनके धीरे-धीरे आना स्टार्ट कर दिए कच्छ के रीजन में। और क्योंकि कच्छ का रीजन मैंने आपको बताया काफी बड़ा है, इनफैक्ट गुजरात का 23% जो लैंड है वो कच्छ का ही आता है, 45,000 स्क्वायर किलोमीटर का पूरा लैंड है। तो लैंड तो बहुत ज्यादा है, इसकी वजह से बहुत सस्ता भी है, तो बहुत सारे लोग और भी आने लग गए उनके रिलेटिव्स और फ्रेंड। तो ये सारी चीजें ठीक चल रही थी 2010 तक, कोई दिक्कत नहीं था। अब क्या होता है 2010 में, तो दस, 2010 में यहां पर जो कच्छ के कलेक्टर हैं, डीएम हैं, उन्होंने यहां पर एक नोटिस जारी कर दिया उन सारे 784 farmers को, जो 784 farmers हैं उनको नोटिस जारी किया और उनको यह बोला कि आप वहां के मूल निवासी नहीं हो, आप नेटिव नहीं हो गुजरात के, इसलिए जो लैंड का रिकॉर्ड है वो हम आपका फ्रोज करेंगे, फ्रीज कर देंगे एक तरह से। और यहां पर बताया गया, उनके द्वारा तर्क दिया गया डीएम के द्वारा कि 1973 में सरकार एक सर्कुलर लेकर आई थी। अब उनका यह बोलना है कि 1973 में एक सरकार एक सर्कुलर लाई थी और उसमें बोला गया था कि गुजरात में वही लोग एग्रीकल्चर लैंड खरीद सकते हैं जो वहां के नेटिव हैं। अब देखिए कितना ज्यादा यहां पर प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। एक तरफ 1970s में यहां पर सरकार कोशिश कर रही थी कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को लाया जाए, लैंड अलॉट किया जाए, और दूसरी तरफ 1973 में यहां पर एक नोटिफिकेशन जारी किया जाता है सर्कुलर कि नेटिव पर्सन ही यहां पर एग्रीकल्चर लैंड को ले सकते हैं। कच्छ में तो एग्रीकल्चर लैंड ऐसा था भी नहीं, वहां पर तो वो लोगों ने आकर उसको एग्रीकल्चर लैंड में एक तरह से आप कह सकते हो कन्वर्ट किया। तो यहां पर farmers की क्या गलती है? तो अब इसकी वजह से दिक्कत होने लग गया, उनके लैंड रिकॉर्ड फ्रीज हो गए। इसका मतलब कि वो लैंड को बेच नहीं सकते हैं, किसी को ट्रांसफर नहीं कर सकते हैं। अगर उनको बैंक लोन भी चाहिए यहां पर अपने फार्मिंग के लिए लैंड के एवज में, तो बैंक लोन भी नहीं मिलेगा। तो आप सोचिए कितनी दिक्कत होने लग गई। अब यहां पर क्या हुआ कि कुछ जो farmers हैं उन्होंने अपना दस्तावेज दिखा दिया। 52 farmers ने तो कहा ये देखिए हमारे पास प्रॉपर डॉक्यूमेंट है, रिकॉर्ड है, तो उनके तो लैंड को दे दिया गया। लेकिन अभी भी जो मैक्सिमम farmers हैं 784 में से 52 तो निकल गए, लेकिन 700 से भी ज्यादा अभी farmers बचे हैं जिनका लैंड रिकॉर्ड फ्रोज फ्रीज किया गया है। अब यहां पर क्वेश्चन आता है कि करंट पोजीशन क्या है। तो देखिए जैसे ये मामला फ्रीज हुआ 2010 में सरकार ने कर दिया, तो मामला चला गया फाइनली गुजरात के हाईकोर्ट ने। दो, 2011 में गुजरात के हाईकोर्ट में एक सिंगल जज की बेंच ने यहां पर सरकार के फेवर में फैसला सुनाया। जो राज्य सरकार कह रही थी कि वो उनका लैंड नहीं होगा क्योंकि वो नेटिव नहीं है, वहां के बिलोंग नहीं करते हैं, तो उनके पक्ष में फैसला सुना दिया सरकार के पक्ष में। लेकिन फिर farmers ने इसको बड़े बेंच में चैलेंज कर दिया हाईकोर्ट के अंदर। तो बड़े बेंच ने यहां पर 2012 में फैसला सुनाया और इस बार जो फैसला है वो farmers के पक्ष में गया, किसानों के पक्ष में गया कि किसान सही है यहां पर। अब इन सारे चीजों को देखते हुए राज्य सरकार क्या करी, वो अब सुप्रीम कोर्ट चली गई 2012 में। तो सुप्रीम कोर्ट में यह पूरा मामला अटका हुआ है। सुप्रीम कोर्ट में अभी तक यहां पर इसको लेकर कोई भी जजमेंट नहीं आया है, कुछ चीजें आगे नहीं बढ़ पा रही हैं, जिसकी वजह से अब सफर कौन कर रहा है, farmer सफर कर रहे हैं, क्योंकि उनका लैंड रिकॉर्ड तो फ्रीज हो चुका है, तो उन लैंड रिकॉर्ड को यहां पर कोई भी ट्रांसफर नहीं कर सकता, कुछ भी नहीं हो सकता। अब वेट हो रहा है कि कब सुप्रीम कोर्ट फैसला सुनाएगी। तो आई होप कि ये जो पूरा मामला था आपको समझ में आ गया होगा कि आखिरकार ये जो Punjab Haryana से स्पेशली farmers आए हुए हैं जिनका एग्रीकल्चर लैंड है कच्छ के रीजन में, वो क्यों परेशान हैं। तो आई होप कि ये सब कुछ आपको जानने को मिल गया होगा। जाने से पहले मैं आपके लिए क्वेश्चन लेकर आया हूं, आपको बताना है, ध्यान से इसको करने की कोशिश करिएगा। गुजरात के अंदर कौन सी सबसे लॉन्गेस्ट रिवर है? मैं गुजरात की बात कर रहा हूं, ठीक है। यहां पर आपको बताइए मुझे आंसर, और इसका जो राइट आंसर है मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं, आप स्टोरीज में जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.